हेलो दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज बात करेंगे SSC GD constable भर्ती के बारे में, जो कि 2024-25 की भर्ती होने वाली है। कैसे फॉर्म को आवेदन करना होगा, इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, किस राज्य और जिले के लिए ये भर्ती निकाली गई, कैसे फॉर्म को आवेदन करना होगा, आपको लॉगिन यानी कि कैसे आप सभी को अगर आप फॉर्म को फिल कर पाए हैं तो इसमें यूज़र नेम पासवर्ड डाल के कैसे फिलअप करना होगा, कैसे लॉगिन करना होगा, आपको कैसे चेक करना होगा कि हम फॉर्म को आवेदन कर दिए हैं, फॉर्म सही है या इसको अगर कोई भी गलती हो, कोई भी गलती हुई हो फॉर्म को आवेदन करने के लिए उसे कैसे ठीक कर सकते हैं, ये सब सारी जानकारी आप सभी को इसी वीडियो में दी जाएगी। इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी के लिए इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। फॉर्म को फिल करने की डेट जो पहले निर्धारित की गई थी वो डेट बढ़ चुकी है। कितने दिन के लिए बढ़ी है ये भी आप सभी को बताएंगे। एग्जामिनेशन डेट कब तक होगी ये सब सारी जानकारी आप सभी को इसी वीडियो में बताई जाएगी। वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहेगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। आप सभी को सबसे पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन ही दिखा देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि आप देख पा रहे होंगे इम्पोर्टेंट नोट, नोटिस के प्रकार पे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे जो भर्ती निकाली गई है इसमें आप देख पा रहे होंगे इस भर्ती की एग्जामिनेशन डेट जो है 2025 तक निर्धारित की गई है। और इस भर्ती की जो शुरुआती, शुरुआती और लास्ट डेट निर्धारित की गई थी, पहले तो इस भर्ती की लास्ट डेट जो थी वो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 27/8/2024 थी, पर अब इस भर्ती की अंतिम तिथि यानी कि लास्ट डेट बढ़ा के 5/9/2024 कर दी गई है। दोस्तों आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। फॉर्म को किस प्रकार से आवेदन करना होगा, कैसे फॉर्म को आवेदन करना होगा, कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, किस किस पदों पर किस किस प्रकार की भर्तियां निकाली गई हैं, ये सब सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। तो चलिए आप सभी को जो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया था उस पर आप सभी को लेके चलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आप सभी को बता दिया जाए कि यहाँ पे सबसे पहले आप सभी को शॉर्ट में जानकारी दी जाएगी। तो ऑर्गेनाइजेशन नेम ये तो दोस्तों आपको पता ही होगा, जो कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी के पदों पर भर्ती निकाली गई है। पोस्ट नेम तो आपको पता ही होगा, जो कि कांस्टेबल जीडी यानी कि यहाँ पे कांस्टेबल जीडी के पदों पर भर्ती यानी कि जनरल ड्यूटी के पदों पर भर्ती निकाली गई है। टोटल पोस्टें आपको पता हो गया होगा पहले ही दोस्तों, या आपको ये भर्ती काफ़ी दिन से निकली हुई है, इस भर्ती के बारे में पहले ही पता हो चुका होगा। इस भर्ती की जो डेट है वो फिक्स करके हटा दी गई है यानी कि बढ़ा दी गई है। ये 60,000 पदों से ज़्यादा पदों पर भर्तियाँ निकाली गई थी। सैलरी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी भी आप सभी को दी जाएगी। यहाँ पे पोस्टिंग आप देख पा रहे होंगे जो कि ऑल इंडिया है दोस्तों, यानी कि पोस्टें जो आपकी हैं और पोस्ट कहाँ, यानी कि आपकी भर्ती कहाँ पे की जाएगी, तो ऑल इंडिया में किसी भी कोने में कहीं भी हो सकती है। यहाँ पे अप्लाई मोड आप देख पा रहे होंगे जो कि ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को आवेदन करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट तो आपको पता ही हो चुका होगा। और यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर ली जाए, यहाँ पर सबसे पहले एज लिमिट के बारे में बात करेंगे। तो एज लिमिट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि मिनिमम एज यहाँ पे 18 वर्ष और मैक्सिमम एज यहाँ पे 23 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। और यहाँ पे दोस्तों आपको बता दिया जाए कि एज में रिलैक्सेशन यानी कि छूट भी दिया जाएगा, जो कि S C S T candidate को 5 वर्ष का छूट और ओ बी सी कैंडिडेट को बिल्कुल 3 वर्ष का छूट दिया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर लीजिए एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में। तो जो कैंडिडेट यहाँ पे you are O B C के कैंडिडेट हैं, जो भी you are O B C से बिलोंग करते हैं, उनके लिए बिल्कुल 100 रुपये लगेंगे। एस सी एस टी के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है। पेमेंट मोड आपको पेमेंट तो आपको पता ही है जो कि ऑनलाइन माध्यम से ही आपको करना होगा। अगर आप अपने किसी नज़दीकी जनसेवा केंद्र या किसी भी जगह से कंप्यूटर की दुकान से अगर आप फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन करना चाहते हैं तो वहाँ से आप ऑफलाइन फ़ीस भी उनको दे सकते हैं, वो अपने हिसाब से ऑनलाइन माध्यम से फ़ीस को चार्ज यानी कि चार्ज को कटा देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आइए बात कर लीजिए SSC GD recruitment eligibility के बारे में। तो एलिजिबिलिटी जो यहाँ पे होने वाली है सिंपल और सिंपल, अगर आप 10वीं भी पास है फिर भी बिना किसी प्रॉब्लम के फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। किसी भी यूनिवर्सिटी से यानी कि किसी भी बोर्ड से आप कंप्लीट किए हो यानी कि 10वीं की परीक्षा, फिर भी इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। यूपी बोर्ड या आप सभी को यूपी बोर्ड हो या सीबीएसई बोर्ड हो या किसी भी बोर्ड से या दिल्ली बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से आप भारत के किसी भी कोने से आप हैं तो इस फॉर्म को बिना किसी प्रॉब्लम के आवेदन कर पाएंगे। पोस्ट नेम यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि एसएससी कांस्टेबल जनरल ड्यूटी है दोस्तों। टोटल पोस्टें तो आपको पता ही है जो कि 60,000 से ज़्यादा पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर ली जाए SSC GD recruitment 2024 male candidate के बारे में, यानी कि मेल कैंडिडेटों के लिए पोस्ट नेम क्या होने वाली है। तो यहाँ पे पोस्ट और यहाँ पे कैटेगरी आप S C, S T, O B C, E W S, U R यहाँ पे टोटल आप देख पा रहे होंगे। सभी कैंडिडेटों के लिए यहाँ पे बी एस एफ के पदों पर भर्ती, सी I S F के पदों पर भर्ती, सी आर पी एफ के पदों पर भर्ती अभी कितने पदों पर निकाली गई है ये आपको फिक्स नहीं बता सकते हैं, क्योंकि अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है इस पे अभी तक ये जानकारी नहीं दी गई है कि कुल कितने पोस्टों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं इन इन अलग-अलग कैटेगरियों के बारे में। यहाँ पे एसएसबी की और आईटीबीपी की, एआरई, एसएसएफ की यहाँ पे भर्तियाँ निकाली गई हैं। ये तो फिक्स कर दिया गया है कि 60,000 पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं, लेकिन ये फिक्स नहीं किया गया है कि ये जो डिफेंस की वैकेंसियाँ हैं, यानी कि ये तो डिफेंस वैकेंसी है ही, आपको पता ही है, ये भर्तियाँ कितने कितने पोस्टों पर निकाली गई हैं। जैसे ही कुछ फिक्स की जाएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट के लिए भी वही वही चीज़ें निर्धारित की गई हैं जो कि S C, S T, O B C, E W S, U R candidate के लिए यहाँ पे वही चीज़ें निर्धारित की गई हैं, जो कि यहाँ पे B S F, C I S F, C R P F, S S B. इसी प्रकार से आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि यहाँ पे I T B P, A R, S S F के पदों पर भर्तियाँ देखने को मिल सकती हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर लीजिए इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपकी जो यहाँ पे है SELECTION PROCESS यानी कि चयन प्रक्रिया। तो इस चयन प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको बता दिया जाएगी आपको कम से कम यहाँ पे हर सब्जेक्ट में यानी कि जो है आपके 45% मार्क्स भी होने चाहिए। यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि रिटन एग्ज़ाम भी आपको देना होगा, बिल्कुल 60 मिनट में आपको कंप्लीट करनी ही करनी होगी। और यहाँ पे दोस्तों आपको बता दिया जाए कि यहाँ पे 0.5 मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे अगर एक रॉन्ग क्वेश्चन आप करेंगे तो। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज भी आपको होना चाहिए। और यहाँ पे जो आपके टोटल क्वेश्चन होने वाले हैं वो टोटल 80 क्वेश्चन यानी कि 80 क्वेश्चन होंगे। हर क्वेश्चन पे आपको दो दो यानी कि टू टू मार्क्स दिए जाएंगे। तो यहाँ पे इसी के लिए आपको आगे बता दिया जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हो जो कि सब्जेक्ट और यहाँ पे नंबर ऑफ एमसीक्यू और यहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मैक्सिमम मार्क्स और टोटल यहाँ पे टाइम्स यहाँ पे निर्धारित की गई है। तो यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के जो टोटल क्वेश्चन होने वाले हैं, जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग के टोटल यहाँ पे 20 क्वेश्चन होने वाले हैं। उसके मार्क्स आपको पहले ही बता दिया है कि हर क्वेश्चन पे 2 मार्क्स दिए जाएंगे। तो यहाँ पे 20 क्वेश्चन के टोटल 40 मार्क्स दिए जाएंगे। और यहाँ पे जनरल, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे general economic and general awareness के जो टोटल क्वेश्चन होंगे वो यहाँ पे 20 क्वेश्चन होंगे। टोटल यहाँ पे मार्क्स जो आपको दिया जाएगा 40 मार्क्स दिए जाएंगे। इसी प्रकार से आप देख पा रहे होंगे जो कि एलिमेंट्री ऐप मैथमेटिक्स यहाँ पे टोटल 20 क्वेश्चन के 40 मार्क्स दिए जाएंगे। और यहाँ पे इंग्लिश एंड हिंदी के टोटल 20 क्वेश्चन के यहाँ पे 40 मार्क्स दिए जाएंगे। टोटल जो यहाँ पे टाइम आपको मिलेगी वो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि 60 मिनट मिलेगी। तो यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर लीजिए सिलेबस के बारे में। तो यहाँ पे जो सिलेबस आपका निर्धारित किया गया है आपको ये तो पता ही होगा, जो कि जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग के जो टोटल क्वेश्चन है वो तो आपको पता ही चल गया होगा, ये फर्स्ट है। और सेकंड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे general economic and general awareness के यहाँ पे दूसरा सब्जेक्ट आपका है दोस्तों। और यहाँ पे ये तो आपको पता ही होगा एलिमेंट्री ऑफ मैथमेटिक्स। और थर्ड यहाँ पे जो होने वाला है आपका, यहाँ पे थर्ड आपको बता दिया जाए तो हिंदी एंड इंग्लिश है दोस्तों। तो यहाँ पे आइए आपको बता दिए जाए यहाँ पे SSC GD constable का जो यहाँ पे पीईटी और पीएफटी टेस्ट होगा वो किस प्रकार से होगा और इसमें हाइट कितनी निर्धारित की गई है और यहाँ पे चेस्ट कितना लिया जाएगा या हाइट मेल की कितनी ली जाएगी, फीमेल की कितनी ली जाएगी, ये सब सारी जानकारी आप सभी को बताया जाएगा।
तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि हाइट यहाँ पे जो निर्धारित की गई है मेल कैंडिडेट के लिए सबसे पहले बताएंगे। तो मेल कैंडिडेट यहाँ पे U R, O B C, S C candidate के लिए जो हाइट है यहाँ पे 170 सेंटीमीटर की हाइट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और फीमेल कैंडिडेट की जो हाइट है यहाँ पे एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए U R, O B C, S C candidate के लिए। और यहाँ पे हाइट यानी कि एस टी कैंडिडेट की हाइट के बारे में, मेल के बारे में बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एक सौ बासठ सेंटीमीटर की हाइट यानी कि एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए फीमेल कैंडिडेट के बारे में। फीमेल कैंडिडेट की हाइट जो एसटी से बिलोंग करती हैं उनके लिए 150 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। चेस्ट यहाँ पे U R, O B C, S C candidate के लिए बात करेंगे तो 80 से लेकर 85 के बीच में चेस्ट होना चाहिए, वो भी मेल कैंडिडेट का, यानी कि स्पेंड करने पर फुलाने पर 5 सेंटीमीटर का और भी होना चाहिए। फीमेल कैंडिडेट का चेस्ट नहीं मांगा जाता, ये तो आपको पता ही है दोस्तों। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए चेस्ट एसटी के बारे में, यानी कि एसटी के चेस्ट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे 76 से लेकर 81 यानी कि 76 से लेकर 81 के बीच में चेस्ट होना चाहिए वो एसटी का, यानी कि फुलाने पर 5 सेंटीमीटर का और भी होना चाहिए। फीमेल कैंडिडेट का आपको पता ही है दोस्तों। रेस यानी कि रनिंग के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेल कैंडिडेट के लिए रनिंग यहाँ पे जो है 5 किलोमीटर की रनिंग बिल्कुल 24 मिनट में कंप्लीट आपको करनी ही करनी है। फीमेल कैंडिडेट की जो यहाँ पे रनिंग निर्धारित की गई है वो 1600 मीटर की रनिंग बिल्कुल आपको 8 मिनट 30 सेकंड में कंप्लीट करनी ही करनी है दोस्तों। और यहाँ पे आइए आप सभी को बता दिया जाए कि इस फॉर्म को आवेदन करने की शुरुआती और लास्ट डेट के बारे में तो आपको बता ही दिया। तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए जो इस भर्ती की डेट है वो 5/9/2024 तक फिक्स कर दी गई है। तो दोस्तों आइए यहाँ पे आप सभी को और भी जानकारी दे दी जाए। तो यहाँ पे दोस्तों जो यहाँ पे ये भर्ती निकाली गई है इसमें अलग-अलग पोस्टों पर भर्तियाँ जो आपकी निकाली गई हैं ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों। यहाँ पे C A P F S के पदों पर भर्ती, एस एस एफ यानी कि राइफल मैन के पदों पर भर्ती, जी डी असम राइफल मैन के पदों पर भर्ती, अलग-अलग पोस्टों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। ये सब सारी जानकारी आप सभी को दे दी जाएगी। तो यहाँ पे आइए आपको बता दिया जाए फॉर्म को आवेदन किस प्रकार से करना होगा। तो आपको यहाँ पे बता दिया जाए कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे अपना पहले यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, कहने का मतलब ये है कि आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल के पहले आप रजिस्ट्रेशन आप करेंगे, नहीं अगर ये आपको नहीं नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड यहाँ पे फिलअप करना होगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे पहले आप देख पा रहे होंगे, अगर आपको रजिस्ट्रेशन पहले करना है पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद आपको प्राप्त होगा यानी कि यहाँ पे आपको पासवर्ड और यहाँ पे आपका यूज़र नेम लगेगा। तो इस प्रकार से आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। किस प्रकार से फिल करेंगे ये सब सारी जानकारी आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहे हैं, वहीं से जाकर आप ले पाएंगे।
तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद ही आएगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बिल्कुल ज़रूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और जहां कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आए हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिएगा, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे। तो दोस्तों आपको एक ज़रूरी बात और बता दें कि आप किस राज्य और ज़िले से बिलोंग करते हैं, आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई भी नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें। तो दोस्तों जो भी चैनल पर नए कैंडिडेट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बिल्कुल अगर ज़रूर दबाए रहेंगे तो आने वाली जो भी नई भर्तियाँ यानी कि नई नई अपडेटें जो होती हैं वो आपके पास वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के लिए, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।